Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel में। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे सिर्फ पाँच मिनट में आप अपने YouTube channel के लिए एक Professional Logo बना सकते हैं। हाँ दोस्तों, सही सुना आपने, सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट में। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल। दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, लोगो बनाने के लिए हम लोगों को जिस ऐप की जरूरत पड़ेगी उसका नाम है पिक्सल ऐप। दोस्तों, इसे मैंने अपने फ़ोन में पहले से ही इंस्टॉल किया है। गूगल प्ले स्टोर से जाके इसे ईजिली इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों, ये ऐप ओपन होने के बाद कुछ इस तरह से दिखेगा। यहाँ ऊपर राइट कॉर्नर पे आप थ्री डॉट्स देख रहे होंगे, इसको हम लोग टच कर लेते हैं। इसमें फिफ्थ ऑप्शन आ जाता है इमेज साइज़ का। दोस्तों, हम लोग इमेज साइज़ को सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है कस्टम का। इसके सामने के जो एरो है इसको हम लोग टच कर लेते हैं और यहाँ पर प्रोफाइल पिक्चर जो थर्ड ऑप्शन है दोस्तों, इसको हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। इसको सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों हम लोग सिंपली ओके पे टच कर देते हैं। यहाँ नीचे राइट कॉर्नर पर दोस्तों आप देख रहे होंगे कैपिटल लेटर से ए लिखा हुआ है, इसको हम लोग टच करते हैं और इसमें जो ऑप्शन आ जाता है एडिट का दोस्तों, यहाँ पे हम लोग इसको एडिट को टच कर देते हैं। दोस्तों, इसको करने के बाद हम लोग यहाँ पर जो भी वर्ड्स या लेटर्स को टाइप करना चाहते हैं अपने लोगों में, या जो भी नीड हो आपकी, आप उस हिसाब से यहाँ पर उसको टाइप कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे मेरे चैनल का नाम है Unboxing World, तो मैं यहाँ पर यू डब्ल्यू टाइप कर देता हूँ और इसको डन कर देता हूँ। दोस्तों, डन करने के बाद यहाँ पे हम लोग इसको ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ से हम लोग इस इमेज की साइज़ को बढ़ा घटा सकते हैं अपने हिसाब से। दोस्तों, आप देख रहे होंगे कैसे मैं इस इमेज की साइज़ को बढ़ा रहा हूँ। दोस्तों, इसको करने के बाद एक ऑप्शन और है, यहाँ से भी हम इस इमेज की साइज़ को, इस फॉन्ट के साइज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, ये इसको देखिए, यहाँ से भी हम अपने फॉन्ट के साइज़ को बढ़ा घटा सकते हैं दोस्तों अपने हिसाब से एडजस्ट करके। दोस्तों, इसको मैं अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेता हूं और यहाँ से टिक कर देता हूं। दोस्तों, इसके बाद जो ऑप्शन आता है वो है फॉन्ट का, जो हमें यूज़ करना है। दोस्तों, इसके बाद यहाँ पे ए बी करके एक फॉन्ट का ऑप्शन आ जाता है, इसको हम लोग यूज़ कर लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों इस ऐप में काफ़ी फॉन्ट्स दिए गए हैं पहले से ही, लेकिन मैंने कुछ फॉन्ट्स डाउनलोड कर रखे हैं जिसे मैं यूज़ करूँगा। जो मैं फॉन्ट यूज़ करूँगा दोस्तों वो फेकॉन है, इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप देख रहे होंगे मेरा लेटर्स कुछ इस तरह से हो गए। इसके बाद दोस्तों इसमें एक ऑप्शन ऊपर की ओर है पैडिंग का। पैडिंग को टच करने के बाद दोस्तों हम लोग अपने हिसाब से लेफ्ट पैडिंग राइट पैडिंग को एडजस्ट कर लेते हैं। दोस्तों आप देख रहे होंगे, इसको एडजस्ट करने के बाद इसको टिक कर देते हैं। दोस्तों इसके बाद हम लोग यहाँ पर प्लस का ऑप्शन है ऊपर की ओर मिडिल में आप देख रहे होंगे, इस प्लस के ऑप्शन को टच करते हैं। दोस्तों प्लस के ऑप्शन को टच करने के बाद यहाँ फोर्थ ऑप्शन आ जाता है शेप्स का। दोस्तों इस शेप्स को हम लोग टच करते हैं। शेप्स को टच करने के बाद दोस्तों यहाँ पे राइट कॉर्नर में देख रहे होंगे आप एक बॉक्स के सिंबल के बगल में जस्ट एरो है, उसको टच करते हैं और एरो को टच करने के बाद हम लोग सिंपली सर्कल को सेलेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों सर्कल को सेलेक्ट करने के बाद हम लोग अपने हिसाब से सर्कल को एडजस्ट करते हैं। दोस्तों आप देख रहे होंगे कैसे मैं सर्कल को एडजस्ट कर रहा हूँ और इसको एडजस्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इसको मैं ज़ीरो कर लेता हूँ ऑप्सिटी को। ऑप्सिटी को ज़ीरो करने के बाद दोस्तों पहले मैं इसको चेक कर लूँ कि मेरा सर्कल सही है कि नहीं। हाँ देखिए दोस्तों, इसके बाद ऑप्सिटी को ज़ीरो कर लेता हूँ। दोस्तों इसके बाद हम लोग स्ट्रोक को, स्ट्रोक विड्थ को थोड़ा इंक्रीज़ करते हैं, अपने हिसाब से हम लोग स्ट्रोक विड्थ बढ़ा लेते हैं दोस्तों। और हाँ, स्ट्रोक कलर को वाइट करना है दोस्तों, हम लोगों को स्ट्रोक कलर को अपने वाइट रखना है। वाइट करने के बाद दोस्तों हम लोग इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ से ओके हो गया। दोस्तों इसके बाद ये ऊपर मिडिल में लेयर का ऑप्शन है, इस लेयर को हम लोग चूज़ करते हैं। इस चूज़ करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लेफ्ट कॉर्नर में आप इसे देख रहे होंगे सेलेक्ट करने का ऑप्शन है, इसको हम लोग टच कर देते हैं। दोस्तों इसके बाद हम दोनों, हम लोग इस दोनों इमेज को सेलेक्ट कर लेते हैं। इमेज को सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों इसे हम लोग मर्ज कर देते हैं। दोस्तों ये कंफर्मेशन के लिए पूछेगा, हाँ इसको ओके कर देना है। इसके बाद दोस्तों ये इस इमेज को फिर से सेलेक्ट करना है और यहाँ पर ए के बगल में जो हेक्सागोनल शेप का बार है उसको टच करते हैं और इसके बाद इसमें ऑप्शन आ जाता है टेक्सचर का। दोस्तों ये रहा टेक्सचर का ऑप्शन, इस टेक्सचर के ऑप्शन को टच करते हैं और यहाँ से हम लोग टेक्सचर को सिलेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों मैंने पहले से ही टेक्सचर को डाउनलोड कर रखा है, आप भी गूगल से या कहीं से भी टेक्सचर को डाउनलोड कर सकते हैं। सिल्वर टेक्सचर को यूज़ करने के लिए अगर आपको ज़रूरत होगी तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दोस्तों देखिए ये हमारा सेलेक्ट हो गया टेक्सचर। दोस्तों इस टेक्सचर के स्केल को हम लोग यहाँ से बढ़ा घटा भी सकते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ से मैं इसको बढ़ा घटा रहा हूँ। इसको करने के बाद दोस्तों यहाँ से मैं इसको टिक कर देता हूँ और फिर इस लेयर को टच कर देता हूँ। दोस्तों अब हमें जो नेक्स्ट काम करना है वो है बैकग्राउंड इमेज को कैसे चेंज करें। दोस्तों इसके लिए हमें सबसे पहले थर्ड जो इसके हेक्सागोनल शेप के बगल में ऑप्शन है उसको टच करेंगे और यहाँ पर देखिए फ्रॉम गैलरी इसको टच करेंगे। दोस्तों इसको टच करने के बाद हम लोग फिर से गैलरी में बैकग्राउंड को सेलेक्ट करेंगे। बैकग्राउंड सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों ये देखिए मैंने बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर लिया और यहाँ से इसको ओके कर दिया। देखिए दोस्तों हमारा बैकग्राउंड भी सेलेक्ट हो गया और इसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ से फिर से अपने कॉर्नर में जो एक ये इसको टच कर लेते हैं और यहाँ से हम लोग इसके ब्राइटनेस को बढ़ा घटा सकते हैं। अपने हिसाब से हम लोग इसके ब्राइटनेस को सेट कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों हम लोग इसके ब्राइटनेस को सेट कर ले रहे हैं, इसको हम ओके कर देते हैं। दोस्तों इसके बाद हम लोग जो करेंगे वो है स्ट्रोक का ऑप्शन। स्ट्रोक का ऑप्शन के लिए हमें ए को टच करना होगा, इसके बगल में इमेज को सेलेक्ट करना होगा और ए को टच करना होगा। इमेज को सेलेक्ट करने के बाद हम लोगों ए के बगल में जो हेक्सागोनल शेप है उसको सेलेक्ट करना होगा। दोस्तों इसके बाद हम लोग स्ट्रोक को देखते हैं। स्ट्रोक दोस्तों हम लोग इनेबल कर लेते हैं और स्ट्रोक कलर दोस्तों आप अपने हिसाब से कुछ भी सेट कर सकते हैं, जो भी आपको मन हो आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ा ब्लू कलर का सेलेक्ट करता हूँ दोस्तों, इसको सेलेक्ट कर लिया। और स्ट्रोक विड्थ दोस्तों आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। देखिए दोस्तों मैंने अपने हिसाब से इसको स्ट्रोक विड्थ को सेट कर लिया और यहाँ पे सिंपली इसको टिक कर दिया। दोस्तों इसको करने के बाद हम लोग शैडो का एक ऑप्शन आता है दोस्तों, उसको टच करेंगे। इसमें देखिए दोस्तों ये रहा शैडो, शैडो को ऑप्शन को हम लोगों ने टच किया दोस्तों।
इसको भी हम लोग इनेबल कर लेंगे। दोस्तों टच करने के बाद आप इसके ब्लर रेडियस को थोड़ा सा कम कर दीजिएगा, अपने हिसाब से आप कम कर सकते हैं। देखिए दोस्तों मैंने ब्लर रेडियस फोर रखा है। ऑफसेट आप एक्स वाई ज़ीरो जो जो भी है आप उसको बढ़ा घटा सकते हैं, जितना भी आपको ऑफसेट चाहिए। देखिए दोस्तों इसको मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट कर लिया और यहाँ से सिंपली इसको ओके कर दिया। इसको करने के बाद दोस्तों इसमें देखिए नीचे की ओर एक ऑप्शन है एम्बोस का। दोस्तों इस एम्बोस को हम लोग यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं और देखिए कुछ इस तरह का हो गया ये। और इसके बाद दोस्तों आप इसमें यहाँ से ब्राइटनेस को बढ़ा भी घटा भी सकते हैं। देखिए फिर से मैं यहाँ पे अपने इस ब्राइटनेस को बढ़ा रहा हूँ और अपने हिसाब से इसको मैं सेलेक्ट कर लिया और इसके कंट्रास्ट को भी थोड़ा सा मैं बढ़ा घटा रहा हूँ। तो दोस्तों देखिए हमारा लोगो बन के तैयार हो गया। और इसको सिंपली सेव करने के लिए दोस्तों हम लोगों को सेलेक्ट करना है सेव एज इमेज, इसको टच करते हैं और यहाँ से हम लोग इसकी क्वालिटी पे जो आते हैं इसकी क्वालिटी को टच करते हैं दोस्तों एरो को और जेपीजी में सेव करते हैं। इसके बाद इसकी क्वालिटी को हम लोग अल्ट्रा लेवल पे सेव करेंगे। अल्ट्रा मोड पे सेव करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सेव टू गैलरी कर देना है और अब हमारी इमेज दोस्तों सेव हो गई।
दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें। जय हिंद, वंदे मातरम।